हाय स्टूडेंट, नमस्कार, मैं हूं मंजीत सिंह। इस समय हम लोग RCC स्टार्ट किए हुए हैं, Design of RCC। इसमें हम लोग अब न्यूमेरिकल स्टार्ट करने वाले हैं और न्यूमेरिकल स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ फॉर्मूले आपको बताने वाला हूं जिसका यूज पूरे RCC में हर एक क्वेश्चन में लगभग यूज हो जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए देखते हैं फॉर्मूला क्या होगा। जब सिंपली सपोर्टेड बीम और कैंटिलीवर बीम, जब सिंपली सपोर्टेड बीम और कैंटिलीवर बीम पे पॉइंट लोड या कंसंट्रेटेड लोड जिसे बोलते हैं या यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लगा हुआ है तो उस पर shear force और bending moment का फॉर्मूला क्या होगा। ये ऐसा फॉर्मूला है जिसको बच्चे बहुत ज़्यादा भूलते हैं और इस भूलने की वजह से क्वेश्चन को पूरा गलत कर जाते हैं। चलिए देखते हैं। तो एक टेबल बना लेते हैं। एक तरफ हम लिखेंगे types of beam plus load, load के साथ, उसके बाद shear force, उसके बाद bending moment. ये maximum shear force and maximum bending moment का फॉर्मूला रहेगा। यदि सिंपली सपोर्टेड बीम हो और इस पर पॉइंट लोड लगा हुआ हो, पॉइंट लोड को ही बोलते हैं कंसंट्रेटेड लोड, ठीक है, तो इसका फॉर्मूला होता है shear force. Shear force का फॉर्मूला हो जाएगा W by two and bending moment W L by four. अगर सिंपली सपोर्टेड बीम पर अगर सिंपली सपोर्टेड बीम पर यूडीएल लगा हो, यूडीएल आप जानते हैं यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, समवितरित भार, तब इसका जो shear force होगा वो डब्ल्यू एल बाई टू हो जाएगा and bending moment W L square by eight. यदि कैंटिलीवर बीम हो और इस पर पॉइंट लोड लगा हो या कंसंट्रेटेड लोड लगा हो, तब इसका जो shear force होता है W और bending moment W into L. Last, जब कैंटिलीवर बीम हो और उस पर यूडीएल लगा हुआ हो, तब उसका shear force हो जाएगा W into L and bending moment W L square by two. ठीक है, ये आठ फॉर्मूले हैं। ये आठ फॉर्मूले बच्चे बहुत ज़्यादा भूलते हैं, बहुत ज़्यादा भूलते हैं। इसे आप लोग बहुत अच्छे तरीके से याद करेंगे, इसे रट लीजिए, क्योंकि अक्सर ये क्वेश्चन में हमेशा यूज होता रहता है और इस गलती की वजह से हम क्वेश्चन गलत कर जाते हैं। अगर इसका हम फिगर देखें किस तरीके से बनेगा, पहला सिंपली सपोर्टेड बीम पे जब पॉइंट लोड लगा हो तो ये है आपका सिंपली सपोर्टेड बीम और पॉइंट लोड कहाँ पे लगा हुआ है, मिड पॉइंट पे, ये लेंथ एल है। सेकेंड सिंपली सपोर्टेड बीम पे जब यूडीएल लगा हो, ये आपका सिंपली सपोर्टेड बीम और इसके पूरे लंबाई पे यूडीएल लगा हुआ है। जब कैंटिलीवर बीम पे पॉइंट लोड लगा हो, ये आपका कैंटिलीवर बीम और इसके फ्री एंड पे लोड लगा हुआ है, फ्री एंड पे, और इसी प्रकार यूडीएल में इसके पूरे लंबाई पे यूडीएल लगा हो। तो ये था बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला। अब नेक्स्ट वीडियो में जो हम लोग न्यूमेरिकल लगाने वाले हैं, find the moment of resistance, उसके बाद find the, the compressive stress and tensile stress and find the area of steel, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे इस चैप्टर में लगाने के लिए RCC में आपको, तो वहाँ पर ये सब फॉर्मूला यूज होता रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर जो होगा आपका shear force and bending, shear force diagram का, तो डिज़ाइन ऑफ shear force है, वहाँ शियर एनफोर्समेंट बार का पूरा डिज़ाइन है, वहाँ पर भी ये फॉर्मूला खूब यूज होता है। ठीक है, तो फिर मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में न्यूमेरिकल के साथ।